हेलो फ्रेंड्स विल्कम बैक टू फात्मा जीवान आफिस्यल कैसे हैं आप सावाई होपकी आप लोग की होंगे सर्थ होंगे इंज्वाइ कर रहे होंगे अपना और अपनी फैमली कर ध्यान रख रहे होंगे आज आपके साथ बहुत ही अच्छी रेमेडी सेयर करने वाले ज यह जाईसी बात है कि वह साइण इफेक्ट होगा किसी इसकिन पर लगते है मिहने के था निकल indianे के बाद बहुत अच्छा नुखहा रहाता एक च्छे दो दिन देप होग झानी इसलिए नुक्सान करता है इसलिए निशुरल से अपने घर में भनाएंगे बिलीज जो कि किसी पार्टी शुक्षन में जाने से एक घंटे पहले कर लेंगे तो हमारे फेस पर बहुत अच्छा निखार आएगा बहुत अच्छा ग्लो आएगा हमारा फेस एक दम चमकता और दमकता हुआ होगा और पार्टी में हम सब से हट के दिखने वाले होंगे इसलिए हम निच्रल तरीके से अपने घर में बनाएंगे ब्लीच को अपने फेस पर अप्लाई करेंगे और निच्रल तरीके से कोई भी चीज की जाती है उसका कोई साइड डिफेक्ट नहीं होता या आपको भी पता है क्योंकि इसमें कोई भी केमिकल कोई मिलावट नहीं है इसलिए कई बार लोगों के बैलनस भी अफोर्ड नहीं कि इसका कोई साइड डिफेक्ट नहीं होगा आपका फेस भी नहीं कराब होगा अगर आपके चेरे पर धाग धब्बे हैं किसी चीज के निसान है तो उसको भी लाटनिंग का काम पर आपका चेरा निखरता हुआ जाएगा इसमें कोई खर्च नहीं होगा खर्च बिलकुल 0 निखरता हमने का सथाऊएगा जाएप यलिय इसके डिनाने कीजा है थाइविट ह JENN को सब्सक्राइब कर लिल पो जाते हैं थाइनकियू अपने लाइक कर लिया नुक होड़कि लिए हैं अगे दर्टेसे हैं और किसी से बनाता हैं काय से हैं और इसको यूच्छ ने मैं इसली है इसली मिल जाता है सब котором होता है हम आज आलों से बिलीज तयार का निकालेंगे हम इसका पानी को किस तरह निकालेंगे आपको हम करने के बाद आपको हम दिखा रहे हैं ये देखिए हमें ग्रेट करके पइले से यी रखा है ये देखिए ग्रेट करने के बाद इस तरह छोटा चोटा पतला हो जाता है इसके पानी चाहिए इसके पानी में इस्टार्ज होता है भरफूर मात्रा में विटामिन C होती है, बीचिंग परपारटी इसमें बहुत अच्छी होती है, इससे हमारी ब्यूटी बहुत शमकदार हो जाती है, बहुत ही इसमें जो दाग धब्बे होते हैं उसे भी रिमूब करती है, इसका पानी को हमें निकालना कैसे हमने देखो एक थैले को काट कर इस से ब atrás संग या चनई के एलप से भी इसका पानी निकाल सकते हैं देख लिजिए यह पानी इस तरह हम निकाला है इस पानी में हमकुछ और मिलाने वाले है यह पानी बहुत ही कारगर है हमारे किन के लिए अगर आपके फेसपर डार्क सरकलадц तो इस पानी के रेगूलर शीर से आपके डार्क सरकलju जल चले जाने वाले है यह इसकी तोबस बहुत ही हमारी कि सकना करता है हमारे कलर को पेयर करता है यह देखीए इसका निकालता है इसके जूश को हम इस तरह निकाल रहे हैं आप देख सकते हैं आप चाहे तो इस लिए इस तरह निकाल सकते हैं अगर इस तरह नहीं निकालते हैं तो इसका ग्राइंडर जार में ग्राइंड इसको कर लीजिए उसकी प्यूरी तयार हो जाएगी उसको भी मिला सकते हैं देखि इसे चीज हमने क्या लिया है, एक चम्मच मुलतानी मिट्टी ये भी लगबग सब के घरों में सब के पास रहता है, ये इस मिट्टी से बहुत ही अच्छी हमारी स्कीन हो जाती, इसकीन को ये टाइट करती है, दाग दबों को रिमूब करती है, इसकीन को ब्राइट और निख अगर आप साबूत मुलतानी मिट्टी आपके पास है, तो उसे आप फाइन पाउडर तायर कर लीजिए और इसमें मिक्स कर लीजिए, इन सब को मिक्स करना बहुत जरूरी है, आप इसमें देखिए चौती चीज हम क्या मिलाने वाले है, अब इसमें मिलाएंगे रोज मिला लीजिए, अगर आपकी स्किन संस्टिव नहीं है, ड्राई है, ऐली है, तो आप रोज वाटर ना मिला करके यहाँ पर लेमन का जूस मिला लीजिए, अब इसमें से भरपूर होता है, यह भी हमारे कलर को बहुत ही अच्छे से फेयर करने में हिल्प करता है, दाग धब किसी पैक को अपलाई करने से पहले अपने फेयर को एकदम अच्छे से क्लीन करना चाहिए, उसे साफ होना चाहिए, कोई भी धूल मिट्टी गंदगी कोई मेकप नहीं होना चाहिए, साफ करने के लिए हमने लिए थोड़ा सा रोज वाटर, थोड़ी सी काटन और अपने फ इस पर तो उसको एक बार फिर से मिला लेना चाहिए, उसको मिक्स करना जरूरी होता है क्योंकि उसके प्रोड़क्ट्स नीचे बढ़ जाते हैं, इसलिए हमने देखिए थोड़ी सी काटन लिया है, ये घोल हमारा पतला है, बहुत थिक नहीं है, इसलिए पतला बनाया गया है कि इसे लगाने का तरीका अलग है, आप देखते रहिए किस तरह हम लगाते हैं, फर्ष्ट बार इसे अपलाई करते समय आपको ध्यान देना है कि हम या तो बेंड लगा लें, हेर बेंड लगा लें, बाल को पीछे की तरफ बांध लें, इस तरह करते हुए बाल में ना पर लगने पाए-पाए, देखिए हमने लिया थोड़ी सीकाटन, काटन से एक पतला सा लेप लगा लेंगे अपने पूरे फेस पर यह थिग नहीं है, इसलिए मोटी सी परत नहीं लगेगी, अपने पूरे फेस पर इसकी एक लेयर लगा लीजिए, इस तरह काटन को डिप क पूरे फेस पर इसको अपलाई कर लीजिए अपलाई करने के बाद इसे दो मिनट के लिए सुखने के लिए आप छोड़ दीजिए दो मिनट में जब हलका सा ये ड्राइव हो जाए फेस पर आपके तो आप काटन को दुबारा उसमें डिप करें उसके ऊपर दूसरी लेयर भी उसे तरीके से फिर से अपलाई कर ले ये हमारा ब्लीज निच्रल तरीके से बना है इसमें कोई मिलावट नहीं है इसे कोई साइड डिफक्ट नहीं होगा फेस को हमारे बहुत अच्छे से निच्रल निखार लेके आएगा अगर आपके फेस पर किसी प्रगार के दाग धब होंगे तो उसे यह रिमूब करेंगा आपके फेस्ट पर इसकी को अगर ड्राई रहती है तो यह हाड़ेट बना के रखेगा आपकी स्किन हाड़ेट रहेगी ड्राई नहीं रहेगी आप किसी फार्टी फंक्शन में अगर जाना चाहेंगे तो एकदम ब्लीच करके जैसे आप नेचरल ब्लीच किये हैं फिर भी ओ आपको लगेगा कि हम पालर वाला ब्लीच किये हैं इतना निखार इससे भी आएगा इसे आप हपते में दो से चार बार कर सकते हैं दो बार कर सकते हैं आपको जब टाइम मिले तब कर सकते हैं इससे आपकी स्किन बहुत टाइट रहेग हमारे face पर किसी प्रकार के दाग धबे नहीं पढ़ने देती है वो बहुत ही अच्छे से हमारी skin को safety देती है और care करती है देख लीजिए हमने दूसरी layer भी लगा लिया और दो मिनट के लिए सुखने के लिए छोड़ दिये इस तरह करते हुए आप उसके उपर layer लगाते जाए इसकी परत थोड़ी मोटी हो जाएगी फिर दो मिनट के लिए छोड़ दीजिए जब सुख जाए तो आप फिर दूसरी layer उसके उपर लगा लिजिए इस तरह करते हुए कांटीनिव आपको करते रहना है दो-दो मिनट का गैप करते हुए या तो आपका पैक खत्म हो जाए या तो आपका पैक ना खत्म हो तो आपका जितना टाइम हो 5-10 मिनट तक इसके लिए इस तरह अपने फेस पर लगाते रहें कि आपकी इस्किन खिछने लगे, थोड़ा हल्का नर्म रहे, तभी इसे सर्कुलर मोसन में मसाज करते हुए हटाएं, अगर आप चाहते हैं कि इसे मसाज करते हुए ना हटाएं, तो इसे नार्मल पानी से आप वास कर सकते हैं, गुनगुने पानी से अपने फेस को कभी न व बहुत ही अच्छा है हमारे फेस के लिए बहुत बेनिफीसियल माना गया है हमारे फेस के लिए टोमाटो और पोटाइटो दोनों ही और हमने इसमें रोजवाटर जो डाला है रोजवाटर इसकीन टोनर का काम करता है यह भी हमारी इसकीन को बहुत टाइट बना कर रखता है इ या आपको दिखा रहें धुलने के बाद ये देखिए हमने फेस को धुल लिया है धुलने के बाद इस्टा पानी आप सुखा लीजिये हमने अपने पानी को शुखा लिया इस तरह टावल से थप थप आते हुए इसकीन को रगड कर नहीं पूशना चाहिए इससे हमारी इसकी खराब हो जाती है यह देखिए हमने पानी को सुखा लिया सुखाने के बाद हमें चाहिए रोजवाटर आप सारी रोजवाटर नहीं हमने लिया इलोवेरा जिल अगर आपके पास इलोवेरा जिल है आप लगाते हैं या आपको सूट करता है तो आप इलोवेरा जिल ले लीज टुखामिन आई ले ले 2010 आपके पास नंचारन अफेस पर इसकों ले ले लीए जो आपको सूट करता हो उसकों स의क हाथ की में ले कर थोगासा गरम करें और अपने फेस पर मसाज करें मसाज करते समय आपको हमने कई बार बताया है आपका हाथ इस तरह चलना चाहिए जिस तरह मेरा हाथ चल रहा है हलके हाथ से अपने फेस पर थपकी देते हुए फिंगर की हेल्प से इस तरह फिर उसके बाद मसाज करें अपने फेस को मसाज करने के बाद अपने फेस को इ लगा सकते हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता रात में लगाएं या दिन में लगाएं किसी परटी में जाने से पहले लगाएं बहुत अच्छा निखार आता है बहुत ये चबलो आता है फिर मिलेंगे ऐसे प्यारी प्यारी वीडियो लेकर अभी आप लाइक करके जाएंग बिन लाइक किया नहीं जाएंगे बाइबाए